हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग एक clock को बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ वो दिखता कैसा है। तो गाइस ये कुछ इस तरह का दिख रहा है, जिसमें बेसिकली वाइट वाला सेकंड सेकंड है एंड ब्लू वाला मिनट को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसके नीचे अभी हावर है जो कि रेड कलर में आप लोगों को थोड़ा बहुत दिख भी रहा होगा। मैं इसको जूम कर देता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसके नीचे रेड है जो कि हावर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये घड़ी बनेगा कैसे गाइस? मैंने इसको प्रॉपरली ये वर्क भी कर रहा है, अभी टाइम भी बता रहा है 9:49 हो रहा है, तो ये पूरी तरह से वर्क भी कर रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस घड़ी को बनाने वाले हैं। तो चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और देखते हैं इस घड़ी को कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं कि मेरे पास एक इमेज है जो बेसिकली clock का इमेज है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। नाउ अब मैं एक न्यू फाइल बनाता हूँ जिसका नाम होगा clock dot H T M L. Now guys इसी में हम लोग अपना कोड लिखेंगे इस clock के अनुसार। तो यदि आप लोग एक्सक्लेमेशन मार्क यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे आप लोग इंटर क्लिक करेंगे तो HTML का बेसिक बॉयलर प्लेट यहाँ पे प्रिंट होकर आ, आ जाएगा, जो कि विजुअल स्टूडियो कोड खुद से जनरेट करता है। यहाँ पे आप लोग टाइटल यहाँ पे लिख सकते हैं, टाइटल मैं लिख देता हूँ clock. यहाँ पे clock control S to save मैं इस फाइल को करता हूँ और अपने लाइव सर्वर की मदद से इस फाइल को ओपन कर लेता हूँ। लाइव सर्वर क्या है? Live server visual studio code का एक एक्सटेंशन है जो हमें बेसिकली बार बार रिलोड करने से बचाता है, बस और कुछ नहीं। नाउ गाइस तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका बैकग्राउंड कुछ हल्का सा डार्क ब्लैक है, तो वो बैकग्राउंड हम लोग गेट करेंगे with the help of U I gradient. U I gradient जो कि एक वेबसाइट है जो हमें ग्रेडियंट बैकग्राउंड दिलाता है। नाउ यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करना है। यहाँ पे यू आई ग्रेडियंट ओपन हो चुका है और यहाँ पे आप लोगों को शो ऑल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को डार्क कलर सेलेक्ट करना है। आप लोगों को जो कलर पसंद है उस कलर को आप लोग सेलेक्ट कर लें। मैं यहाँ पे डीप स्पेस पर क्लिक करता हूँ और इसके CSS को मैं गेट कर लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक टू कॉपी करना है। नाउ ये इसका CSS गेट हो चुका है। तो सबसे पहले हम लोग कुछ ना करते हुए हम लोग यहाँ पे सबसे पहले अपना स्टाइल यहाँ पे लिखेंगे। अभी मैं HTML में कुछ नहीं लिखा हूँ। सबसे पहले मैं अपना स्टाइल लिख देता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले कर देता हूँ पैडिंग को जीरो। बाय डिफ़ॉल्ट जो पैडिंग होता है वो होता है, तो मैं उस पैडिंग को जीरो कर देता हूँ। यहाँ पे पैडिंग जीरो और यहाँ पे मार्जिन को भी मैं जीरो कर देता हूँ और box sizing border box, box sizing border box. Now guys अब मैं अपने बॉडी में जाता हूँ, बॉडी में, और इसको विड्थ दे देता हूँ बेसिकली हंड्रेड वी और डब्लू। नाउ और इसको मैं हाइट भी दे देता हूँ हंड्रेड वी एच और मैं इसको डिस्प्ले कर देता हूँ फ्लैक्स, इनलाइन नहीं, डिस्प्ले मैं कर देता हूँ फ्लैक्स।
जस्टिफाई कंटेंट मैं सेंटर कर देता हूँ, अलाइन आइटम्स भी मैं सेंटर कर देता हूँ। और इसमें मैं वो बैकग्राउंड कलर जो मैंने वहाँ से कॉपी किया था यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। और इतना करते मैं अपने यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और इस फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पर यहाँ पे ऐसे क्लिक करूँगा, जिससे मेरा विजुअल, मेरे कोड का अरेंजमेंट सही हो जाएगा। नाउ इस फाइल को मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे आप लोगों को मैं अपना वेबसाइट दिखाता हूँ तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो चुका है। नाउ गाइस अब हम लोग अपने यहाँ पे आते हैं बॉडी में और यहाँ पे कुछ लिखते हैं, अपना HTML का बेसिक लेआउट यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले मुझे एक कंटेनर चाहिए, डिव डॉट यहाँ पे कंटेनर। यदि आप लोग डिव डॉट कंटेनर लिखेंगे इसका मतलब डिव, उसका क्लास कंटेनर। नाउ यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, डिव डॉट हावर मैं कर देता हूँ और अभी इसमें कुछ नहीं, यहाँ पे मैं कर देता हूँ डिव डॉट मिनट्स, इसमें भी अभी कुछ नहीं, और फिर उसके बाद मैं कर देता हूँ डिव डॉट सेकेंड्स, सेकेंड्स, इसमें भी अभी कुछ नहीं। कंट्रोल एस टू सेव करूँगा तो अभी कुछ चेंजेस नहीं होगा, क्यों? क्योंकि मैंने कुछ अभी किया नहीं है, बस मैंने डिव क्रिएट किया है जिसका क्लास हावर और मिनट और सेकंड है। नाउ गाइस अब क्या करना है, अब अपने CSS में वापस आना है और यहाँ पे डॉट कंटेनर को सिलेक्ट करना है, मतलब कंटेनर को सिलेक्ट करना है। और यहाँ पे मैं इसको विड्थ देता हूँ let's say twenty five RAM, अगर ये रैंडम वैल्यू है, अगर गल ज़्यादा बड़ा होगा तो सेट कर लेंगे। और हाइट भी मैं दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव रैम, क्योंकि मैं इसे एक स्क्वायर बनाना चाहता हूँ। नाउ मैं इसको बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ फिफ्टी परसेंट, जिससे वो सर्कल हो जाएगा। और इसमें मैं बॉर्डर दे देता हूँ, बेसिकली बॉर्डर क्या दूँ, बॉर्डर में दे, बॉर्डर रेडियस नहीं, मुझे बॉर्डर देना था। बॉर्डर में दे देता हूँ वन रैम एंड सॉलिड, और यहाँ पे मैं वाइट दे देता हूँ। कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया तो अब इसे बॉर्डर यहाँ पे आ चुका है। नाउ अब यहाँ पे मैं इमेज यहाँ पे, मैं बैकग्राउंड इमेज यहाँ पे कर देता हूँ, बैकग्राउंड इमेज URL, और यहाँ पे मैं clock डॉट पी एन जी मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद मुझे background repeat, no repeat and background position या बैकग्राउंड साइज में कर लेता हूँ cover and background position centre, या सेंटर में कर देता हूँ सेंटर, सेंटर करना था भाई, centre. Control S to save, मैंने फाइल को सेव किया तो यहाँ पे ये इमेज भी आ चुका है। अब नाउ गाइस, अब हमें यहाँ पे ये जो डॉट टाइप यहाँ पे जो होता है बीच में जो सेंटर को पॉइंट आउट करता है उसे हम लोगों को क्रिएट करना है। तो उसे हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे, तो उसे भी चलिए क्रिएट करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं कंटेनर पर यहाँ पे बेसिकली स्यूडो सेलेक्टर का यहाँ पे आफ्टर यूज़ करूँगा, आफ्टर, और यहाँ पे मैं कंटेंट बेसिकली कुछ नहीं रखता हूँ, पोजीशन एब्सोल्यूट कर देता हूँ एंड टॉप से मैं दे देता हूँ फिफ्टी परसेंट, जिससे वो सेंटर में आ जाएगा, और लेफ्ट से भी मैं फिफ्टी परसेंट दे देता हूँ जिससे वो सेंटर में आ जाएगा। और मैं इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, मैं इसको बैकग्राउंड कलर मैं वाइट देना चाहूँगा। एंड एंड क्या चाहिए और देखते हैं अभी कैसा दिख रहा है। बॉर्डर रेडियस भी चाहिए, बॉर्डर रेडियस यहाँ पे मुझे चाहिए, बॉर्डर रेडियस मैं फिफ्टी परसेंट दे देता हूँ जिससे वो सर्कल आ जाएगा। और यहाँ पे मुझे पोजीशन रिलेटिव चाहिए, कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया तो वो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। देखता हूँ क्या एरर है। मैंने कंटेंट को यहाँ पे कंट्रोल एस टू सेव किया, पोजीशन देखते हैं अभी भी नहीं दिखाई दे रहा है। देन व्हाट्स द एरर, मैंने बॉर्डर रेडियस किया, ओ ओ इसका मुझे विड्थ देना चाहिए था, विड्थ मैं दे देता हूँ वन रैम, और मैं हाइट भी दे देता हूँ वन रैम। देन आफ्टर ये यहाँ पे दिख रहा है, तो ये सेंटर में भी है गाइस, आप लोग देख सकते हो ये सेंटर में भी है, हाँ ये सेंटर में भी है, परफेक्टली सेंटर में है। और मैंने इसको, हाँ सेंटर में भी है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, अब हमें सेकेंड हावर और मिनट को मिनट को क्रिएट करना है। तो कैसे क्रिएट करेंगे आप लोग देखते जाइए। तो सबसे पहले मैं डॉट हावर को सिलेक्ट यहाँ पे करता हूँ, डॉट हावर जिसका बेसिकली पोजीशन होगा एब्सोल्यूट। नाउ मैं उसका हाइट दे देता हूँ लेट्स से टू रैम, मैं उसमें विड्थ दे देता हूँ, विड्थ कितना होगा, विड्थ मैं दे देता हूँ उसमें basically three percent and and width मैंने दे दिया थ्री परसेंट। देखता हूँ अभी कैसा दिख रहा है, नहीं दिख रहा है अभी। पोजीशन मैंने एब्सोल्यूट किया, मैं टॉप से यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देना होगा तब वो दिखेगा। तो बैकग्राउंड कलर मैं यहाँ से पिक करूँगा, यूआई ग्रेडियंट यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं बैकग्राउंड कलर को पिक कर लेता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे पिक कर लेता हूँ बैकग्राउंड कलर को। मैं वापस से यूआई ग्रेडियंट पर जाता हूँ, उसके बाद मेरा मुझे चाहिए हल्का सा रेड कलर, तो मैं सो ऑल पे क्लिक करता हूँ, मैं देखता हूँ रेड मुझे कहाँ मिल सकता है। तो यहाँ पे जाता हूँ मैं और डेट वन इसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, get C S S click to copy, यहाँ पे आप लोगों को जाना है और इसमें आप लोगों को बैकग्राउंड कलर करना है और यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देना है, control S to save. Now देखते हैं ये यहाँ पे कुछ इस तरह का यहाँ पे आ चुका है। और नाउ तो ये यहाँ पे आ चुका है। मुझे इसके हाइट को थोड़ा बहुत और बनाना होगा, तो मैं इसको थ्री रैम कर देता हूँ, अभी भी छोटा है, लेट्स से फाइव रैम।
Five rem is good. Now guys अब मुझे ये टॉप से कितना चाहिए देख लेंगे हम लोग, क्योंकि मुझे इसे सेंटर में लाना है तो टॉप से मैं दे देता हूँ ट्वेंटी टू परसेंट। ये यहाँ पे आ गया। मैं इस पर क्लिक करता हूँ गाइस इंस्पेक्ट कर कर, और मैं अब इसका मैं स्टाइल यहीं पे करूँगा कंसोल पे ही। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं हल्का सा ऊपर कर लेता हूँ, इसको मैं हल्का सा ऊपर कर लेता हूँ जिससे मैं स्टाइल कर पाऊँ। तो यहाँ पे है, यहाँ पे मैं सबसे पहले इसको यहाँ पे ऐसे कर लेता हूँ और इसको मैं जूम कर लेता हूँ। नाउ गाइस अब मैं देखता हूँ मेरा हावर यहाँ पे है, स्टाइल पे जाना है। अब यहाँ पे आप लोग यहाँ से आप लोग इसके स्टाइल को सेट कर सकते हैं। तो मैं देखता हूँ सबसे पहले मुझे लेफ़्ट देना है, यहाँ पे लेफ़्ट मैं दे देता हूँ फिफ्टी थ्री परसेंट। तो ये कुछ ज़्यादा खिसक गया, यहाँ पे आ चुका है। और नाउ अब मुझे टॉप देना है, देखता हूँ मैं जूम कर कर ये सेंटर में आया कि नहीं। थोड़ा बहुत सेंटर में आ चुका है, आप लोग भी देखिए सेंटर में आया कि नहीं। हाँ सेंटर में आ चुका है गाइस। सेंटर में मैं मुझे थोड़ा लेफ्ट को मैं दे देता हूँ, नहीं fifty point fifty one percent सही है, फिफ्टी वन परसेंट सही है। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी कर कर, और मैं फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देता हूँ। तो कंट्रोल एस टू सेव मैंने किया तो ये यहाँ पे आ चुका है। अब मैं कंसोल को बंद कर देता हूँ और जूम आउट भी कर देता हूँ, मैं रीसेट कर देता हूँ, तो ये यहाँ पे आ चुका है। अभी ये सेंटर में थोड़ा सा नहीं है तो मैं इसे सेंटर में कर देता हूँ। मैं यहाँ पे फिफ्टी परसेंट करता हूँ, देखता हूँ फिफ्टी पॉइंट फाइव करना चाहिए, fifty point five. Control S to save मैंने किया, या अब ये परफेक्टली सेंटर में आ चुका है। नाउ अब हमें, मेरा तो हावर वाला रेडी हो चुका है। अब मुझे सेकंड मिनट को क्रिएट करना है। मिनट को क्रिएट करने से पहले मैं इसको बॉक्स शैडो दे देता हूँ, कंटेनर को बॉक्स शैडो यहाँ पे मुझे देना चाहिए थ्री पिक्सल, थ्री पिक्सल, यहाँ पे मैं फोर पिक्सल दे देता हूँ, यहाँ पे मैं फाइव पिक्सल या थ्री पिक्सल, और यहाँ पे मैं ब्लैक दे देता हूँ यहाँ पे इसको। और एक और दूंगा इनसेट अंदर से होगा वो, जो कि जीरो जीरो एंड यहाँ पे थ्री पिक्सल और वो भी ब्लैक होगा। कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया, देखता हूँ कैसा दिख रहा है। तो आप लोग अब देख सकते हैं इसमें थोड़ा बहुत बॉक्स शैडो आ चुका है। और मैं देखता हूँ बॉक्स शैडो यहाँ पे फोर की जगह फाइव करता हूँ तो कैसा दिख रहा है।
हाँ अब ये सही है, ये सही दिख रहा है गाइस, इसमें बॉक्स शैडो भी आ चुका है। अब वापस से हम लोग अपने मिनट पर आते हैं, मिनट को स्टाइल करते हैं। तो मैं सबसे पहले डॉट मिनट करता हूँ, डॉट मिनट्स, और यहाँ पे मुझे यही सब देना है। तो पोजीशन एब्सोल्यूट हाइट मैं इसको सबसे पहले कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ, यहाँ पे कंट्रोल वी करता हूँ। हाइट मुझे थोड़ा ज़्यादा देना है तो मैं दे देता हूँ सेवन रैम, और बैकग्राउंड कलर मुझे इसका ब्लू चाहिए तो उसको भी हम लोग यहाँ से पिक कर लेते हैं यूआई ग्रेडियंट से। यहाँ पे जाना है, सो ऑल पे क्लिक करना है और देखता हूँ ब्लू कुछ नाइस कलर ब्लू मिल जाए। यहाँ पे ब्लू पर क्लिक करना है और ब्लू देखता हूँ कुछ अच्छा, ये मुझे अच्छा लग रहा है तो इसके CSS को मैं गेट कर लेता हूँ। क्लिक टू कॉपी करना है, नाउ यहाँ पे आप लोगों को पेस्ट कर देना है और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पर राइट क्लिक करना है, format document control S to save करना है। नाउ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है। और आशा करता हूँ गाइस आपको ये सब दिख रहा होगा जो अभी मैं कर रहा हूँ। मैं जूम आउट, मैं जूम इन भी कर दिया हूँ। नाउ अब इसको आप लोगों को राइट क्लिक करना है इस पर और इंस्पेक्ट जाना है और यहाँ पे कंसोल में हम लोग इसके स्टाइल को बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें बेसिकली इसके टॉप को मैनेज करना है। तो ठीक है, हम लोग करते हैं टॉप को मैनेज। यहाँ पे जाना है आप लोगों को, यहाँ पे आप लोगों को जाना है और इस पर बनाना है। तो टॉप से मैं दे देता हूँ ट्वेंटी वन परसेंट और लेफ्ट से, लेफ्ट से मैं दे देता हूँ, जस्ट अ रैंडम वैल्यू है, लेफ्ट से मैं दे देता हूँ ट्वेंटी टू परसेंट और ये थोड़ा ज़्यादा होगा तो मैं इसको कर लेता हूँ फिफ्टी वन परसेंट सही है गाइस। और यहाँ पे मैं इसको, यहाँ पे आप लोगों को देना होगा टॉप से हल्का सा मैं जूम, इसको जूम करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको देखता हूँ कि सेंटर में हुआ कि नहीं। मुझे 51 के बजाय यहाँ पे देना होगा 50.5%। तो ये पूरा पूरी सेंटर में आ चुका है। इसके विड्थ को मैं हल्का सा थिन रखना चाहूँगा, पतला रखना चाहूँगा, तो मैं यहाँ पे 2% कर देता हूँ और मैं अब इसको मैं 51% कर देता हूँ। अभी भी सेंटर में नहीं है, 15.5% कर देता हूँ। कुछ ज़्यादा ही खिसक चुका है, 3 या अब ये सेंटर में, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी मैं करता हूँ यहाँ से। और मेरा स्टाइल कहाँ गया, मैं हल्का सा जूम आउट कर देता हूँ गाइस, यहाँ पे पेस्ट कर देना है यहाँ पे।
कंट्रोल वी, और यहाँ इसके हाइट को मैंने किया था दो परसेंट, विड्थ को बेसिकली मैं फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करता हूँ, कंट्रोल एस टू सेव करूँगा फाइल को। तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। अब मैं इसको रीसेट कर देता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वो मिनट हैंड भी यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हमें चाहिए सेकंड, तो सेकंड के लिए भी हम लोग कर लेते हैं, सेकंड यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं। तो सेकंड सबसे पहले मैं उसे यहाँ पे डॉट करना होगा, उसके बाद मैं इसको सेकंड को, तो इसमें भी मुझे बेसिकली पोजीशन एब्सोल्यूट चाहिए और विड्थ में इसको वन परसेंट दे देता हूँ एंड बैकग्राउंड कलर में इसको वाइट दे देता हूँ एंड हाइट में इसको दे देता हूँ, हाइट मैंने एट रैम दे देता हूँ इसको एंड एंड देखेंगे आप तो ये यहाँ पे आ चुका है। इसको मैं इंस्पेक्ट करता हूँ और वापस से वही टेक्निक में यूज़ करूँगा। सेकंड यहाँ पे है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैं टॉप यहाँ पे फिफ्टी वन परसेंट, फिफ्टी वन नहीं, और लेफ्ट मुझे देना है, लेफ्ट मैं देता हूँ फिफ्टी वन परसेंट। तो ये और टॉप से मुझे हल्का सा और देना होगा, यहाँ पे आ चुका है सेवनटीन परसेंट और यहाँ पे फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट सेंटर में मैं इसको जूम इन करता हूँ, देखता हूँ सेंटर में है कि नहीं, या ये सेंटर पे है। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पे इसके जगह मैं पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। नाउ गाइस यहाँ पे आप लोगों को फॉर्मेट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा clock बनकर रेडी हो जाता है। मैं इसको रीसेट कर देता हूँ तो हमारा clock बनकर रेडी हो चुका है। मैं हम लोग का स्टाइल पूरा हो चुका है। अब JavaScript की बारी गाइस, अब हमें clock का रियल फंक्शनैलिटी करना है with the help of JavaScript. तो मैं यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग को ओपन करता हूँ गाइस, और यहाँ पे मेन गाइस की मैंने सारे हैंड को, सारे हावर, मिनट और सेकंड को ट्वेल्व पर पॉइंट आउट किया। ऐसा क्यों, मैं आप लोगों को बताऊंगा, अभी बता देता हूँ। क्योंकि देखिए गाइस, यदि ये एक राउंड यहाँ से लेगा, यहाँ पर फिर अपने इनिशियल पॉइंट पे आएगा, तो एक राउंड में इसने कितना रोटेट किया, तो बारह घंटे में इसने, बारह हावर में इसने रोटेट किया three sixty degree guys, three sixty degree. आशा करता हूँ आपको दिख रहा होगा। मैं इसको जूम भी कर देता हूँ अब, 360 डिग्री इसने रोटे, रोटेट किया गाइस। नाउ तो यदि मैं आप लोगों से पूछूं वन आवर में कितना रोटेट करेगा, तो वन आवर में रोटेट करिए ये थर्टी डिग्री, सिंपल सा unitary method guys. Now one hour में थर्टी डिग्री रोटेट करेगा तो एच आवर के लिए कितना रोटेट करेगा गाइस, एच आवर के लिए रोटेट करेगा basically thirty into H hour, thirty into H hour, simple सा unitary method, thirty into H hour. तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया एच आवर में हमारा आवर हैंड कितना रोटेट करेगा। बट गाइस यहाँ पे मिनट के रोटेट करने से जो हावर पर जो फर्क पड़ेगा उसे भी हम लोगों को निकालना होगा। तो one hour is equal to thirty degree, तो वन आवर को आप लोग क्या लिख सकते हो, sixty minute is equal to thirty degree. Sixty minute is equal to thirty degree होगा कि नहीं गाइस? क्यों होगा मैं आप लोगों से पूछता हूँ, क्योंकि one hour is equal to sixty minute, तो sixty minute is equal to thirty degree. Now guys अब यहाँ से हम लोग one minute is equal to यहाँ पे निकाल सकते हैं, आई नहीं, one minute is equal to यहाँ पे थर्टी डिग्री के जगह यहाँ पे आप लोगों को सिक्सटी थर्टी डिवाइडेड सिक्सटी करना है, थर्टी डिवाइडेड सिक्सटी। अब यहाँ से आप लोग काटेंगे तो यहाँ पे आप, आपका आउटपुट आएगा वन बाई टू गाइस। तो one minute is equal to one by two degree, one by two degree. तो नाउ गाइस तो एम मिनट के लिए कितना रोटेट करेगा, M minute is equal to one by two degree into M minute, M minute हो गया एम मिनट। तो ये हमारा एम मिनट का भी निकल के आ गया। तो हमें इसमें प्लस करना है एम मिनट का वैल्यू। तो एम मिनट का वैल्यू क्या है, वन बाई टू डिग्री और इन टू एम मिनट। तो ये हमारा फॉर्मूला हुआ एच आवर का कि हमारा हा-, हावर हैंड बेसिकली, सॉरी गलती से वहां पे क्लिक हो गया था। तो हमारा हावर हैंड एच आवर में कितना रोटेट करेगा, तो हावर हैंड एच आवर में रोटेट करेगा thirty into H hour plus one by two degree into minute. तो ये हमारा हावर हैंड का फॉर्मूला आ चुका है। तो मैं इसे यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसका काम होगा। और ऐसे ही हम लोग मिनट का भी यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो मिनट का क्या होगा, बेसिकली मिनट भी वही कि सिक्सटी मिनट में वो रोटेट करेगा three sixty degree guys, three sixty degree. तो सिंपल सा वन मिनट में कितना रोटेट करेगा, वन मिनट में रोटेट करेगा, कितना रोटेट करेगा आप लोग बताइए, आप लोग बताइए वन मिनट में कितना रोटेट करेगा, वन मिनट में कितना रोटेट करेगा गाइस, तो सिक्सटी डिग्री रोटेट करेगा। सिंपल सा कैलकुलेशन, यूनिटरी मेथड और सिक्सटी डिग्री। नाउ गाइस तो यहाँ पे भी सेकंड के रोटेट करने से जो मिनट पे इफेक्ट करेगा उसे भी हम लोगों को निकालना होगा। तो यहाँ पे हम लोग निकाल लेते हैं, one minute is equal to sixty second. तो यहाँ पे हम लोग सिक्सटी सेकेंड, यहाँ पे sixty second is equal to sixty degree, sixty degree. मैंने ऐसा क्यों किया, sixty second is equal to sixty degree क्यों?
और यहाँ पे वन सेकेंड हम लोगों को करना है, one second is equal to यहाँ पे एंड समथिंग इज रॉन्ग, यहाँ पे सिक्स होगा, सिक्स यहाँ पे होगा, क्यों? क्योंकि आप लोग जब सिक्सटी को डिवाइड करेंगे थ्री सिक्सटी से तो सिक्स ही आएगा। तो one second is equal to यहाँ पे आएगा बेसिकली सिक्स डिवाइडेड बाई सिक्सटी। तो यहाँ पे मैं लिख रिटर्न कर देता हूँ six divided by sixty degree. तो वन सेकेंड में कितना रोटेट करेगा, six divided by sixty degree. तो हमारे तो एस सेकेंड में कितना रोटेट करेगा, S second is equal to one divided by six degree, six degree into basically कितना चाहिए, इंटू हमें चाहिए एस सेकेंड। तो अब नाउ फाइनली हम लोग का मिनट का भी फॉर्मूला यहाँ पे निकल जाएगा कि मिनट को हमें कितना रोटेट करना है। तो मिनट हमारा रोटेट करेगा बेसिकली सिक्स डिग्री, यहाँ पे six degree into basically into M minute, M minute plus यहाँ पे one by six degree into S second. तो ये हमारा मिनट का भी फॉर्मूला यहाँ पे निकल कर आ चुका है। तो one second is equal to six by sixty degree. सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बार और समझा देता हूँ मिनट वाला। Sixty minute is equal to three sixty degree. ये एक घंटा में ये पूरा बारह आवर रोटेट करेगा, मतलब थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट करेगा। तो यहाँ पे sixty minute is equal to three sixty degree, तो वन मिनट में कितना रोटेट करेगा, सिक्स डिग्री रोटेट करेगा, तो सिक्सटी, और one minute is equal to sixty second, तो sixty second is equal to six degree. अब one second is equal to six by sixty degree और एस सेकंड का हम लोगों ने निकाल लिया यहाँ से। नाउ मिनट का फॉर्मूला, फाइनली मिनट का फॉर्मूला ये आ चुका है। और ऐसे ही सेकंड का भी फॉर्मूला फॉर्मूला निकल कर आ जाएगा। तो सेकंड का मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख देता हूँ, सेकंड का भी होगा सिक्स इंटू यहाँ पे बेसिकली एस सेकंड। नाउ यही है सेकंड का फॉर्मूला, इसको भी मैं कमेंट कर देता हूँ। और ये कैसे निकला आप लोग कैलकुलेट कीजिएगा। तो ये हमारा आ चुका है। अब मैं स्क्रिप्ट में अपना मैं अपना स्क्रिप्ट यहाँ पे लिखता हूँ। तो सबसे पहले मुझे हावर चाहिए, मिनट चाहिए, सेकंड चाहिए, तो मैं इन लोगों को सेलेक्ट कर, कर लेता हूँ। Let hour is equal to document dot query selector. Query selector मैंने क्यों यूज़ किया, क्योंकि मैंने वहाँ पे क्लास दिया हुआ है हावर। मैं देख लेता हूँ हावर में मैंने इस नहीं यूज़ किया है, नहीं हावर में मैंने इस नहीं यूज़ किया है। और यहाँ पे मैं लेट, यहाँ पे मैं बेसिकली मिनट को कर लेता हूँ, minutes is equal to document dot यहाँ पे क्वेरी सिलेक्टर, यहाँ पे मिनट्स मैं कर लेता हूँ। उसके बाद मुझे डॉट लगाना था, उसके बाद मुझे लेट यहाँ पे सेकंड को करना है, is equal to basically document dot query selector basically seconds. Now guys ये सेकंड भी आ चुका है और देख लेता हूँ मिनट में मैंने इस लगाया कि नहीं, क्या लगाया हुआ है। अब नाउ गाइस ये तो मैंने कर लिया है, अब मुझे लेट एक डेट बनाना होगा। Let date is equal to new dates और मैं इसमें पैरेंथेसिस यहाँ पे। अब नाउ गाइस यदि मैं इसको कंसोल पे दिखाऊं आप लोगों को, डेट को कंसोल डॉट लॉग करो date, control S to save, मैंने फाइल को सेव किया और मैं अपना कंसोल यहाँ पे ओपन करता हूँ तो date is not defined, let me check out what the error, यार date is not defined. Now तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये अभी का डेट यहाँ पे दिखा रहा है। तो यदि आप लोग यहाँ पे कुछ इस तरह से करिएगा कि लेट यहाँ पे सबसे पहले, और मैं इसे एक फंक्शन में रैप कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ यहाँ पे बेसिकली डेट फंक्शन नाउ, और इसको मैं यहीं पे रैप रख देता हूँ। कंट्रोल एक्स मैंने किया यहाँ पे, कंट्रोल वी करना है और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट मैं कर देता हूँ। और यहाँ पे let get hour is equal to doc, यहाँ पे date dot get hour, get hour, इससे हम लोग को हावर हम लोग ले सकते हैं, मतलब गेट हावर बेसिकली हावर को रिटर्न करेगा। और सिंपल मैं गेट मिनट को भी ले लेता हूँ, get minute is equal to यहाँ पे मैं करता हूँ date dot get minute, get minute, ये मिनट को रिटर्न करेगा गाइस। लेट यहाँ पे गेट सेकेंड में ले लेता हूँ, get second is equal to यहाँ पे मैं डेट डॉट गेट सेकेंड मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, गेट सेकेंड लेना था, गेट सेकेंड नाउ। और यदि मैं आप लोगों को ये प्रिंट कर कर दिखाऊँ, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करो गेट हावर, यहाँ पे गेट मिनट और यहाँ पे get second. Now guys control S to save, मैंने फाइल को सेव किया और मैं मुझे इस फंक्शन को कॉल भी करना चाहिए, तो मैं इस फंक्शन को कॉल कर देता हूँ। डेट, डेट फंक्शन था, कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया। Now get second is not defined, okay get second था ना, कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हावर और यहाँ पे मिनट और सेकंड यहाँ पे आ चुका है। नाउ अब बेसिकली मुझे करना क्या है कि अब मुझे बेसिकली रोटेशन हम लोगों को दे देना है, बस इस मिनट और हावर और सेकंड में रोटेशन हम लोगों को इसके रोटेशन को फिक्स करना है, करना है। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे Hour rotation, rotation is equal to, मैंने हावर के रोटेशन के लिए क्या फॉर्मूला क्रिएट किया था guys, hour rotation is equal to thirty into H hour. तो यहाँ पे एच हावर क्या है, यहाँ पे एच हावर गेट हावर है, तो थर्टी इंटू एच हावर नहीं, यहाँ पे गेट हावर, यहाँ पे हावर है। और उसके बाद हमें चाहिए प्लस, यहाँ पे और क्या चाहिए, प्लस यहाँ पे और क्या चाहिए, मिनट चाहिए, तो one by two into basically get minute, वहाँ पे एम मिनट, यहाँ पे एम मिनट गेट मिनट है। तो ये हमारा हावर का रोटेशन आ, आ चुका है। नाउ अब मैं इसे पेन, और मुझे चाहिए अब मिनट का rotation, rotation is equal to, यहाँ पे मिनट का रोटेशन के लिए मैंने फॉर्मूला क्या क्रिएट किया था, सिक्स डिग्री, तो सिक्स एन टू एन टू, यहाँ पे एम, एम मिनट क्या है, एम मिनट यहाँ पे गेट मिनट है, एम मिनट, और यहाँ पे प्लस वन बाई कितना था मैं देख लेता हूँ, वन बाई सिक्स डिग्री था, one by six N two, और यहाँ पे एस सेकेंड क्या आएगा इस, आप लोग बताइए, यहाँ पे एच सेकेंड गेट सेकेंड होगा, गेट सेकेंड। सिंपल सा मैथमेटिक कैलकुलेशन है और कुछ नहीं, यूनिटरी मेथड है। लेट यहाँ पे अब सेकंड का रोटेशन हम लोगों को फाइंड करना है। Second rotation is equal to, यहाँ पे बेसिकली सेकंड रोटेशन क्या था, six into S degree, six into S यहाँ पे बेसिकली गेट सेकंड, यहाँ पे एस सेकंड क्या था, गेट सेकंड था, गेट सेकंड। नाउ तो ये हम लोगों ने हावर, मिनट और सेकंड का रोटेशन फाइंड कर लिया है। अब हमें क्या चाहिए, अब बेसिकली हम लोगों को इसके स्टाइल में इन रोटेशन को फिक्स कर देना है। तो कैसे करेंगे, सिंपल सा मेथड है गाइस। यहाँ पे आप लोग, मैंने यहाँ पे ऊपर जो सेलेक्ट किया उसके ही स्टाइल में मुझे फिक्स कर देना है इसके रोटेशन को। तो बेसिकली हावर के डॉट स्टाइल में मैं डॉट यहाँ पे ट्रांसफॉर्म एक प्रॉपर्टी होता है ट्रांसफॉर्म, और मैं इस इक्वल टू कर देता हूँ मैं यहाँ पे बेसिकली, और मैं इसको एक बैकटिक में, मैं बैकटिक यूज़ कर रहा हूँ, बैकटिक को बोला जाता है टेम्पलेट लिटरल भी। नाउ यहाँ पे एक रोटेट नाम का CSS में एक वैल्यू होता है रोटेट, यहाँ पे आप लोग दे सकते हैं। और बैकटिक में यदि आप लोगों को किसी भी वेरिएबल को यूज़ करना हो तो डॉलर लिखकर हम लोग यूज़ करते हैं। तो एच रो, एच हावर रोटेशन और यहाँ पे डिग्री, तो इसी को मुझे सब में करना है तो मैं सब में कर देता हूँ। कंट्रोल सी में करता हूँ यहाँ पे, कंट्रोल वी, कंट्रोल वी, यहाँ पे हावर के जगह मुझे मिनट करना था। और यदि आप लोग ऑल्ट, ऑल्ट दबाकर जहाँ जहाँ क्लिक करेंगे तो आप लोगों का मल्टी कर्सर यहाँ पे बनता जाएगा। और यहाँ पे भी मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। इसके जगह मुझे क्या चाहिए, इसके जगह मुझे मिनट चाहिए, मिनट्स। और ऐसा करने से कोई फ़ायदा हुआ तो नहीं, क्योंकि मैंने वेरिएबल का नेम सेम नहीं दिया था। यहाँ पे मुझे जाना होगा एंड एक और एरर आ गया गाइस। यहाँ पे मुझे रोटेशन के जगह मिनट रोटेशन फिक्स करना होगा और यहाँ पे मुझे बेसिकली क्या करना होगा, यहाँ पे मुझे सेकंड का रोटेशन यहाँ पे दे देना होगा, सेकंड रोटेशन। और यहाँ पे मुझे मिनट के स्टाइल के जगह सेकंड का, सेकंड कहाँ गया भाई मेरा सेकंड, तो यहाँ पे इसीलिए नहीं दे रहा था ना, सेकंड आ चुका। कंट्रोल एस टू सेव, मैं फाइल को सेव करूँगा तो अभी ये रोटेट तो हुआ guys, but only at a time, मतलब एक ही बार रोटेट हुआ, एक ही बार यहाँ पे रोटेट हुआ। तो इसको बार बार रोटेट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे गाइस, इसको बार बार रोटेट करने के लिए इस फंक्शन को मैं बेसिकली सेट इंटरवल में, यहाँ पे मैं सेट इंटरवल का यूज करूंगा। Set interval, set interval basically यहाँ पे इंटरवल के जगह आप लोगों को सेकंड देना होता है, तो मैं हर एक एक सेकंड में यहाँ पे बेसिकली मिली सेकंड में वैल्यू को लेता है, तो एक हजार मिली, एक हजार मिली सेकंड होता है वन सेकंड गाइस, एक हजार मिली सेकंड होता है वन सेकंड। तो हर एक एक सेकंड में आप लोग इस डेट फंक्शन को कॉल कीजिए, मतलब सेट इंटरवल मैं तुमसे कर रहा हूं कि आप लोग मतलब तुम एक सेकेंड, हर एक एक सेकेंड में आप लोग इस डेट फंक्शन को कॉल करो। कंट्रोल एस टू सेव, मैंने फाइल को सेव किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये अब सेकंड यहाँ पे रोटेट करा है। बट मैं चाहता हूँ कि गाइस ये, ये सेंटर से रोटेट करे, ये बॉटम से रोटेट करे, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, तो उसके लिए सिंपल सा है, एक प्रॉपर्टी है हमारे पास CSS में। मैं सबसे पहले इन सबको क्लास दे देता हूं। यहाँ पे, यहाँ पे मैं सबसे पहले एक क्लास दे देता हूं जिसका नाम होगा बॉटम रोटेट, रो, रोटेट। मैं पता नहीं क्यों बार बार रोटेट का स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है मेरे से। और यहाँ पे डॉट बॉटम रोटेट करना है, बॉटम रोटेट का मैंने आर रोटेट, और यहाँ पे आप लोगों को ट्रांसफॉर्म ओरिजिन, आप लोग ट्रांसफॉर्म ओरिजिन बॉटम कीजिएगा। नाउ गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये बॉटम से रोटेट करने लगा है और हमारा ये clock बनकर रेडी हो चुका है। और यहाँ पे ये टाइम भी सही दिखा रहा है, दस बजकर तेईस मिनट हो रहा है, आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं। तो ये हमारा बेसिकली clock बनकर रेडी हो चुका है। आशा करता हूँ आप लोगों को ये समझ में आया होगा। और ये फॉर्मूला गाइस मैं आप लोगों को एक बार और बता देता हूँ, मैंने सारे को, सारे हावर और मिनट और, से, और सेकंड को मैंने 12 पर पॉइंट आउट किया था। क्यों किया था? क्योंकि यदि ये 12 से एक राउंड करेगा वापस ये 12 पर आएगा, मतलब ये कितना रोटेट कर रहा है, 360 डिग्री का रोटेट कर रहा है। मतलब 12 आवर में ये 360 डिग्री का रोटेट कर रहा है, तो वन आवर में कितना रोटेट करेगा, 30 डिग्री, सिंपल यूनिटरी मेथड। तो ये हमारा वन आवर में 30 डिग्री रोटेट करेगा। नाउ गाइस, तो एम मिनट में कितना रोटेट करेगा, एम मिनट में रोटेट करेगा, एम मिनट नहीं, एम हावर में एच हावर में कितना रोटेट करेगा, एच हावर में रोटेट करेगा thirty into H hour. But guys यहाँ पे जो मिनट के कारण जो हावर पे इफेक्ट पड़ेगा उसको भी तो हमें कैलकुलेट करना चाहिए ना। तो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया one hour is equal to thirty degree, तो वन आवर को और क्या लिख सकते हैं, one hour is equal to sixty minute, तो sixty minute is equal to thirty degree. Now अब one minute is equal to one by two degree. Now M minute के लिए हम, हमने यहाँ पे लिखा निकाल दिया one by two degree into M minute. अब now guys हावर का फाइनली फॉर्मूला यहाँ पे आ गया, H hour is equal to thirty into H hour plus one by two into M minute. और इसी तरह हम लोगों ने sixty minute is equal to minute का भी निकाला, क्योंकि एक घंटा में मिनट वाला सुई कितना रोटेट करेगा, पूरा 12 मतलब पूरा 360 डिग्री रोटेट करेगा, तो 60 minute is equal to 360, तो one minute is equal to six degree. Now guys one minute is equal to six degree, तो एम मिनट के लिए कितना रोटेट करेगा, एम मिनट के लिए रोटेट करेगा six into M minute. Now guys अब इस पर सेकंड के द्वारा जो इफेक्ट पड़ेगा उसको भी हमें कैलकुलेट करना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया है sixty second is equal to six degree. क्यों? क्योंकि मैं वन मिनट को सिक्सटी सेकेंड लिख सकता हूँ, तो sixty second is equal to six degree, तो one second is equal to six by sixty, यहाँ पे one second is equal to six by sixty degree, तो एट सेकंड यहाँ पे वन बाई सिक्स डिग्री। तो फाइनली हमारा मिनट का फॉर्मूला भी यहाँ पे क्रिएट होकर आ चुका है। तो ये है, हम लोगों ने अपना आज का ये प्रोजेक्ट को बना लिया है यहाँ पे, और ये पूरी तरीके से वर्क भी कर रहा है। आप लोग इसके स्टाइल को और भी चेंजेस कर सकते हैं, स्टाइल आपके हाथ में है। तो आज के लिए इतना ही गाइस। यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Now guys thank you for watching this video.